Hello friends, welcome to A24 knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे diploma in elementary education Bihar admission 2020-22 के लिए आप कैसे इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है या फिर आपके जो अप्लाई लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे jobrasta डॉट कॉम पर। वहां पर जाकर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं और आप चाहते हैं डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन में एडमिशन लेना तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो अप्लाई लिंक आपको मिलेंगे वो आपको यहाँ पर देखिए डाइट के अनुसार दिए गए हैं। अलग-अलग डाइट के अलग-अलग आपको अप्लाई के लिंक मिलेंगे, इसलिए जो जो यहाँ पर डाइट अवेलेबल हुए हैं उनके मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दिए हैं, बाकी जल्दी ही अपडेट कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। 21/12/2020 से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। 4 जनवरी 2021 लास्ट डेट रहेगी। और यहाँ पर फ्रेंड्स हर एक डाइट में फ्रेंड्स आपके 200 सीट्स हैं। तो फ्रेंड्स ये आप यहाँ पर आपको जो कैलकुलेट करना है अपने अकॉर्डिंग आप इस चीज़ को कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स जो सिलेक्शन होगा वो आपके यहाँ पर मेरिट बेस पे होगा, आपका कोई एग्जाम कंडक्ट नहीं होगा इस बार। तो यहाँ पर आपसे जो डिटेल्स मांगी गई हैं इसके ऑनलाइन फॉर्म में वो फ्रेंड्स आपको फिल करना ज़रूरी होगा। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जनवरी महीने की पहली तारीख को आपको आपका एज क्राइटेरिया काउंट करना है। मिनिमम एज 17 साल होनी चाहिए, मैक्सिमम एज की कोई भी यहाँ पर सीमा नहीं है। और यहाँ पर 10वीं या 12वीं के अंकों के आधार पर आपका मेरिट बनेगा। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो एग्जामिनेशन फीस है, मतलब मेरिट फीस है, जो कि फॉर्म फिल करने की एग्जाम फीस होगी, वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ पे करनी होगी, जो कि आप ऑनलाइन जमा कराएंगे। तो मैंने यहाँ पर अभी एक डाइट ओपन कर लिया है और उसकी डिटेल्स मैं आपके सामने प्रोवाइड कर रहा हूँ। ऐसे ही फ्रेंड्स आप आएंगे इसके होम पोर्टल पर, जहाँ पर आपको अप्लाई का लिंक मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर होगा यूजर वैलिडेशन, जिसमें फ्रेंड्स सबसे पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस देखने को मिलेंगे, जहां पर देखिए जनरल, ईबीसी, बीसी आवेदक जिनके 50% से कम है इंटरमीडिएट में, वो फ्रेंड्स आवेदन नहीं कर सकते। एससी, एसटी, पीए जिनके 45% से कम है वो भी आवेदन नहीं कर सकते। साथ में आपको मोबाइल नंबर और मेल आईडी से एक ही पंजीकरण हो सकता है, इसलिए आपको यहाँ पर आपकी मेल आईडी और आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो मोबाइल नंबर है, वो आपको एक्टिव डालना होगा। साथ में आपको अपनी स्कैन कॉपी भी आपके फोटोग्राफ, सिग्नेचर की और डॉक्यूमेंट्स की भी अपलोड करनी होगी। और ये सभी जो आपकी डिटेल्स है वो बिल्कुल सही सही आप फिल करेंगे। साथ में अगर आप कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर शो करते हैं, मतलब आप रिजर्व कैंडिडेट हैं, तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट भी शो करना होगा। अब यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो फ्रेंड्स आप इन्हें मेल आईडी पर मेल सेंड कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ से इसको आप क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ पर आपका जो नेक्स्ट सेक्शन है ये है आपके यहाँ पर रजिस्टर न्यू कैंडिडेट का। और अगर आप पहले से रजिस्टर है तो आप रजिस्टर यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हैं। रजिस्टर न्यू कैंडिडेट पर करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने एक ऑप्शन ओपन होता है, जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन ईयर, जो कि आपका फर्स्ट ईयर रहेगा, ये आप सेलेक्ट करेंगे। आपका नाम, डीओबी, आपकी मेल आईडी और 10 डिजिट का मोबाइल नंबर आप यहाँ फिल करके रजिस्टर यहाँ से कर लेंगे। तो बेसिक जानकारी है जो कि आप यहाँ फिल करने वाले हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। आप दोबारा से इसको क्लोज करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको फ्रेंड्स आपका जो यहाँ पर मोबाइल नंबर है, जो पासवर्ड है वो आप डालकर साइन इन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ओल्ड पासवर्ड है वो आप यहाँ टाइप करेंगे और यहाँ से आप न्यू पासवर्ड जनरेट कर लेंगे और यहाँ पर आपको पासवर्ड दो बार वेरीफाई करना है और उसके बाद चेंज पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर प्रोफाइल ओपन हो जाएगा और प्रोफाइल होने के बाद आपकी बेसिक इंफॉर्मेशन, एजुकेशन डिटेल, आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड और कोर्स अप्लाई पर आपको क्लिक करना होगा। सबसे पहले आप क्लिक करेंगे बेसिक इन्फो वाले ऑप्शन पर। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको कुछ डिटेल्स फिल करनी है, जिसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एंटर करना होगा सबसे पहले आपका फादर नेम और उसके बाद फ्रेंड्स आपको एंटर करना होगा आपका फ्रेंड्स मदर नेम और ये एंटर करने के बाद आपको आपका जेंडर सेलेक्ट करना है और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है और इसके बाद आपका आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पर दे सकते हैं। आपका जो भी एड्रेस है, आपका फुल एड्रेस, सिटी, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका स्टेट, आपका पिन कोड आप यहाँ मेंशन करेंगे जो कि प्रेजेंट एड्रेस है। और ऐसे ही फ्रेंड्स अगर आपका परमानेंट और प्रेजेंट सेम है आप सेम इस पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे एंटर करना है आपका व्हाट्सएप नंबर आप यहाँ पर दे सकते हैं। मैं यहाँ पर अभी सिर्फ डेमो के तौर पर डाटा फिल कर रहा हूँ, आपकी जो भी एक्टिव एंड वैलिड डिटेल्स हैं वो आप फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपका रिलीजन सेलेक्ट करना है, आपकी कैटेगरी कौन सी है, general, S C, S T, B C, वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका ऑक्यूपेशन क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद गार्जियन की जो एनुअल इनकम है वो कितनी है, गार्जियन का ऑक्यूपेशन क्या है वो आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो आप इनमें से सेलेक्ट करेंगे, नहीं है तो आप नन कर सकते हैं। और अगर आप यस करते हैं तो आपको यहाँ पर आपका परसेंटेज देना होगा पीएच का। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। और अगर आप यस करते हैं तो आपको ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट भी अपलोड करना होगा। नीचे है आपका फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर ऑप्शन, तो यहाँ पर जेपीजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। साइज आपको 50 केबी दिया गया है, सिग्नेचर का 20 केबी साइज है, जेपीजी फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर फोटो एंड साइन अपलोड करने के बाद ही आप इसको सबमिट या नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन में देनी है आपकी एजुकेशन डिटेल्स, तो इसमें सबसे पहले फ्रेंड्स कोर्स का नाम टेंथ आपका आएगा, स्ट्रीम आपको ऑल सेलेक्ट करनी है, पासिंग ईयर आपका कौन सा है ये आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं। इसके बाद बोर्ड या यूनिवर्सिटी आपकी कौन सी है, तो इनमें से आपको बोर्ड या यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करनी होगी। अगर इनमें से नहीं मिलता है तो आप अदर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको स्कूल या कॉलेज का नाम देना है और इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका मार्क टाइप बताना होगा, तो मार्क सिस्टम है, सीजीपी सिस्टम है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आपके टोटल मार्क्स और मार्क्स ऑब्टेन की आप एंट्री करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो आपका मार्कशीट है वो आपको अपलोड करनी है, तो ये आप यहाँ पर अपनी जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। तो इसमें फ्रेंड्स हर एक ऑप्शन के बाद ये प्रोसेसिंग लेगा, तो आपको थोड़ा वेट करना ही होगा, तो आपको प्रोसेसिंग का वेट करना है और जैसे ही प्रोसेसिंग कंप्लीट होगी आप आगे के जो स्टेप है वो फिल कर पाएंगे। तो आप यहाँ पर जेपीजी फॉर्मेट है एक एमबी से कम अपनी जो मार्कशीट है वो अपलोड कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ एंटर करेंगे आपके ट्वेल्थ की डिटेल या मौलवी की डिटेल, वो आप यहाँ फिल कर सकते हैं। इसके बाद स्ट्रीम सेलेक्ट करना है आपको, उसके बाद आपका पासिंग ईयर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ सेलेक्ट करना है सेम आपके बोर्ड का नाम, जो कि आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको सामने सेम वही लिस्ट ओपन हो जाएगी। इसके बाद स्कूल या कॉलेज का नाम, सेम मार्क्स सिस्टम है, सीजीपी सिस्टम है, टोटल मार्क्स कितने हैं आपके, कितने आपने गेन किए हैं, ये सब आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट सेक्शन है आपके यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड का, तो आपको यहाँ पर सेम मार्कशीट अपलोड करनी है जेपीजी फॉर्मेट में। तो फ्रेंड्स सैंपल के तौर पर मैंने डाटा यहाँ आपको शो कर दी है फिल करके कि इस तरह से आप यहाँ फिल करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर देखिए आपके डॉक्यूमेंट्स था। सबसे पहले है यहाँ पर देखिए बर्थ सर्टिफिकेट, और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बर्थ सर्टिफिकेट अपलोड करना है जेपीजी फॉर्मेट में, 100 केबी से कम साइज होना चाहिए। कास्ट सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, वो भी आपका 100 केबी से कम होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करेंगे। तो जो भी आपका एप्लीकेबल है वो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। बर्थ सर्टिफिकेट में आप चाहें तो टेंथ की जो मार्कशीट है वो भी आप यहाँ अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए आपके यहाँ पर जो ये सारे सेक्शंस हैं ये कंप्लीट हो चुके हैं और ये कंप्लीट होने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है स्टूडेंट कोर्स अप्लाई का, आप इस सेक्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो कोर्स का नाम है जो कि है diploma in elementary education two year, वो आपके सामने आ जाएगा। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपका अप्लाई सेशन मिल जाएगा, आपके सब्जेक्ट नेम मिल जाएंगे और आपको एप्लीकेशन फीस का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो ये आपको पे करना जरूरी है और आप यहाँ से पे नाउ कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका पेमेंट गेटवे ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग, इन तीन ऑप्शन का ही यूज करें और यहाँ पर अपने पेमेंट को कंफर्म करें। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो भी कार्ड होल्डर नेम है वो आप यहाँ फिल करेंगे, डिटेल्स को फिल करेंगे और यहाँ से मेक पेमेंट कर लेंगे। जैसे ही आपका पेमेंट वेरीफाई होगा आपका फाइनल प्रिंट आउट आप निकाल कर अपने पास रख पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका ये फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको हो सकता है ये वाला परफॉर्मा या जो मैंने अभी आपको फॉर्म फिल करके दिखाया ये आपको शो ना करे, तो इसके लिए फ्रेंड्स होता क्या है कि अलग अलग यहाँ पर डाइट्स के अलग अलग आपके यहाँ पर फॉर्म फिलअप के सिस्टम है। जैसे यहाँ पर है जनरेट टेम्परेरी रजिस्ट्रेशन नंबर, तो आपको registration number, temporary registration number generate करना है। इसके बाद आपको एस बी आई कलेक्ट के माध्यम से पेमेंट करना है और पेमेंट करने के बाद फ्रेंड्स आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फॉर्म को फिल करने के लिए। तो फ्रेंड्स सेम प्रोसेस रहेगी, डॉक्यूमेंट्स आपको सभी में अपलोड करने होंगे और इस तरह से आप यहाँ पर अपना जो फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। अलग अलग डाइट के अनुसार अलग अलग जैसा भी फॉर्म है आपको बस यहाँ पर डिटेल्स को फिल करना है और क्या क्या डिटेल फिल करनी है वो मैंने आपको बता दिया है और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं यही बेसिकली आप सभी जो फॉर्म्स है उसमें आप अपलोड करेंगे। और वेबसाइट थोड़ी स्लो, कई वेबसाइट चल रही है और कई वेबसाइट के लिंक अभी अपडेट नहीं हुए हैं, वो जैसे ही होंगे वो आपको अपडेट कर दिए जाएंगे। और बाकी सेम प्रोसेस जो मैंने अभी आपको बताया वही आपका यहाँ पर रहेगा। और आप टेंथ एंड ट्वेल्थ की डिटेल्स को फिल करना बिल्कुल भी सही सही फिल करके ध्यान रखिएगा और साथ में मेल आईडी और मोबाइल नंबर बिल्कुल सही आप फिल करेंगे। क्यों इसके लिए फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें मेरिट बनेगी आपकी टेंथ एंड ट्वेल्थ बेसिस पर और आपके आगे की जो भी प्रोसेस होगी वो आपको मार्च मोबाइल पर और आपके ईमेल आईडी पर ही मिलेगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है और उसके बाद इस फॉर्म को फिल करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी डिटेल मैंने आपको बताई है बिहार के DLD means diploma in elementary education 2020 2022 के एडमिशन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हमने इस वीडियो में बात की। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.